सद्गुरू, शादी कितनी जरूरी है और मुझे ये कैसे पता चलेगा कि ये मेरे लिए सही रस्ता है? क्या आप शादी शुदा है? नहीं नहीं, क्योंकि जादातर लोग ये सवाल बाद में पूछते हैं आप सही समय पर पूछ रहे हैं रेखिए, पहले ये समझते हैं कि लोग शादी क्यों करते हैं एक इंसान के तौर पर, चाहे आप आदमी हो या औरत, आपकी कुछ जरूरते होती हैं जब आप आट साल के थे, आपका नाम क्या है? अनुशका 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 ठीक है अगर आप शादी करेंगी तो हम आपका नाम आधा काड़ देंगे, हम आपको अनुश बना देंगे क्योंकि शादी करने के लिए आपको संस्कृत विद्वान कहां मिलेगा? तो जब आप आट साल के थे, अगर मैं कहता हूँ अनुशका अगर आप शादी करना चाहती है, वो बकवास लगती है, है ना? मेरा मतलब है तब उस सवाल का कोई मतलब नहीं था, हाँ? उस सवाल के कोई माइने नहीं थे, अगर मैं आपसे तब पूछता जब आप 6 के थे, तो उसका कोई मतलब नहीं होता, जब आप 8 के थे, तो ये इस पर निर्भर करता है कि आपका परिवार किस तरह का है, ये या तो एक मजाक होता, या आप इसका विरोध करते, या इसे व एक खास तरीके से बढ़ने लगा है, हार्मोन्स ने बुद्धी पर कबजा करना शुरू कर दिया है, और अब आप सोच रहे हैं, अगर मैं आपसे 18 साल की उम्र में पूछता हूँ, तो आपकी परवरिश के माहौल के आधार पर आपका जवाब स्पष्ट रूप से हाँ य कि इस पर निर्भर करेगा कि आपके साथ 14 से 18 की बीच क्या हुआ है, हां? तो अब ये अच्छा है कि उन सभी पड़ावों से गुजरने के बाद अब आप खुद सवाल कर रहे हैं, न कि मैं आपसे पूछ रहा हूँ, या आपके माता पिता आपसे पूछ रहे हैं, आप ख आपसिक जरूरते होती हैं, सामाजिक जरूरते होती हैं, आर्थिक जरूरते होती हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं, लोग शायद इन चीज़ों के बारे में जागरूकता से नहीं सोचना चाहेंगे, कि उन्हें लगता है कि अगर वो इन चीज़ों के बारे में सोचेंगे, तो उनकी शादी बदसूरत हो जाएगी पर वैसे भी ये चीजें तो हैं ही अगर ये अरेंजड मेरिज है तो कोई दूसरा इस बारे में सोच रहा है अगर आप इसे खुद अरेंज़ कर रहे हैं तो आप निश्चित ही इस बारे में सोच रहे हैं हाँ या नहीं अगर आप सिर्फ शरीर हैं और आप में दिमाग नहीं है तो अलग बात है वरना एक औरत को अब सामाजी के आर्थिक कारणों से शादी करने की जरूरत नहीं है उसके पास चुनाव है वो अपनी खुद की आर्थिक और सामाजीक स्थितियों का खयाल रख सकती है सो साल पहले ऐसा नहीं था आप में शादी के लिए चाहिए शारीरीक भावनात्म के मानसिक जरूरतें न भी हो फिर भी बस सामाजीक और आर्थिक कारणों के लिए आपको शादी करनी होती थी हाँ? पर अब ऐसा नहीं है ये थोड़ी बहुत आजादी है अब आपके शादी करने के कम से कम दो कारण खत्म हो गए है अब आपको बागी तीन पर विचार करना है बस क्या आपको मानसिक तोर पर एक जीवन साथी की जरूरत है क्या आपको जीवन साथी की भावनात्मक जरूरत है आपकी शारिरिक जरूरतें वे कितनी प्रबल है आपको इसे अपने हिसाब से देखना होगा ये कोई सामाजिक नुस्खा नहीं है कि हर कोई शादी करे या हर कोई शादी न करे ये कारगर नहीं होगा एक व्यक्ति के रूप में आपकी जरूरतें कितनी तीव रहें अगर ये एक हलकी जरूरत है जिससे आप आसानी से पार जा सकते हैं अगर ये एक छोटे दौर की जरूरत है, तो शादी मत कीजिए, मैं आपको बता रहा हूँ, क्यूंकि बंद जाने का कोई फाइदा नहीं है, क्यूंकि बंदने के साथ, ये सिर्फ दो लोग ही नहीं रहेंगे, ये चार या कभी-कभी छे हो जाते हैं, मैं ये नहीं कहा रहा हूँ, कि ये गलत है, क्या आप इसे चाहती हैं, यही सवाल है, हर इंसान को खुद के लिए सोचना चाहिए, नकि सामाजिक मानदन्ड से चलना चाहिए, सामाजिक चलन चाहे जो भी हो, मैं शुरू से ठीक यही बात कह रहा था, आप आध्यात्मिक सिर्फ तभी बनते हैं, जब आपके चुनाव सो फीसदी खुद के होते हैं, और आप दूसरी ताकतों से प्रभावित नहीं होते, आपको चुनना है कि क्या ये जरूरी है, अभी लोगों ने दूसरी तरह के समाधान ढून लिये हैं, पश्चिम में और भारत में भी काफी हद तक ये होने लगा है, ठीक है, हम शादी नहीं करेंगे, हम दोनों बस साथ रहेंगे, हम लोग साथ साथ रहेंगे, तो ये साथ रहना, अगर आप बस एक इनसान के साथ रह रहें हैं, तो ये वैसे भी शादी ही है, ठीक है? चाहे आपके पास शादी का सर्टिफिकेट हो या ना हो पर अगर आप सोच रहे हैं कि आप हर सप्ता अपना साथ ही बदल सकते हैं तब आप खुद को एक गंभीर नुकसान पहुचा रहे हैं क्योंकि जैसे आपके मन में याददाश्ट होती है वैसे ही आपके शरीर में याददाश्ट का भाव बहुत अधिक प्रबल होता है इसी वजह से हम आपको ऐसे स्थानों में ले जाते हैं भले ही आप तारकिक रूप से कुछ न समझें उन्होंने लगातार उर्जा के स्थान और दूसरे प्रकार की संभावनाओं के स्थान इसलिए बनाए हैं क्योंकि शरीर उसे आत्मसाद कर लेगा और याद रखेगा शरीर की याददाश्ट का भाव बहुत प्रबल होता है शरीर इसे आत्मसाद कर लेगा और याद रखेगा हो सकता है आप हिमाले को भूल जाएं लिकिन शरीर हिमाले को नहीं भूलेगा ये हमेशा याद रखेगा आप भूलने की बीमारी के कारण पूरी याद दाश्त खो सकते हैं लेकिन बहुत एक शरीर में यादें बनी रहेंगी, शरीर इसे नहीं छोड़ेगा, बस क्यूंकि आपने अपनी याददाश्ट खो दी है, तो इस वजह से आप अपने कर्म तको नहीं खोने वाले हैं, तो शारिरिक नज़दीकी को हमेशा से, यहां इस परंपरा में इसे रिणान उबंध कहा जाता है, यह शरीर याददाश्ट का एक गहरा भाव विकसित कर लेता है, और इस तरह की बहुत सारी यादें एक खास स्तर का भ्रहम और एक खास स्तर की पीड़ा पैदा करती हैं, आप इसे स्पष्ट रूप से देख सकते हैं, आप इसे बहुत साफ देख सकते हैं, जो लोग अपने जीवन के साथ लापरवा हैं, वो सही माइने में आनंद को कभी नहीं जान पाएंगे, वे बस वैसे ही रहते हैं, कृपया आप इसे अपने आसपास द्यान से देखें, ये साफ दिखता है, जो लोग अपने शरीर को लेकर अनुशासित नहीं हैं, वे कभी पूरी तरह से हस नहीं सकते, नहीं पूरी तरह से रो सकते हैं वे ऐसे बन जाते हैं क्योंकि एक ही जीवनकाल में बहुत एक शरीर में ब्रहमित होने वाली यादें कई ऐसे प्रभाव डालेंगी तो इन जरूरतों को पूरा करने का ये कोई समाधान नहीं है तो आप या तो शादी कीजिए या शादी मत कीजिए कि आप इन जरूरतों से परे चले जाईए लेकिन ये ऐसी चीज है जिसे आपको निजी तोर पर देखना होगा कि मेरी जरूरत कितनी तीव रहे अगर आप सपश्टता से और समाज से प्रभावित हुए बिना इस पर गोर करना चाहते हैं तो हमेशा सबसे अच्छा ये होगा कि आप एक महीने की छुट्टी लें आश्रम में रहें और बस ध्यान करें जब आप निर्णे लेले necessarily तब आपको इस पश्टता की स्थिती में होना चाहिए किसी से प्रभावित होकर नहीं ने तो गुरू के द्वारा और नहीं समाज के द्वारा आप किसी से प्रभावित नहों खुद को इस पश्टता की एक काखास अवस्था में लाइए उस पश्टता में देखिए कि आपकी जरूरत क्या है आपकी जरूरत वाकई कितनी तीवर है अगर ये जरूरी नहीं है तो बात खत्म एक बार जब आप फैसला कर लें तो उस दिशा में मत देखिए अगर आप उस तरफ जाने का फैसला लेते हैं तो इस तरफ मत देखिए बस वही कीजी आपको इन में से एक चीज करनी चाहिए अगर आप बीच में लटके रहेंगे तो आप लगातार भ्रहम की अवस्था में रहेंगे ये या वो सबसे अच्छा क्या है क्या सबसे अच्छी चीज है सबसे अच्छी चीज कुछ नहीं होती है जहां भी जो भी आप करना चुनते हैं अगर आप उसे पूरे दिल से करते हैं तो ये बहुत बढ़िया बात है फिर भी ये सबसे अच्छी चीज नहीं है क्योंकि दुनिया में कुछ भी सबसे अच्छी चीज नहीं है जो आप कर रहे हैं, उसमें अगर आप वाकई खुद को जोंग देते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, लिकनि ये सर्वश्रेष्ट चीज नहीं है सर्वश्रेष्ट में दूसरे लोग शामिल होते हैं है न, बेस्ट का मतलब है, बेस्ट सौदे का मतलब है कि आप हर किसी से बेहतर हैं इसमें दूसरे लोग शामिल है, ये खुद को हरानी की प्रक्रिया है जिस पल आप सर्वश्रिष्ट करने की कोशिश करते हैं आप खुद को हरानी की प्रक्रिया पर आ जाते हैं मैं एक शांधार चीज कर रहा हूं इसमें कोई दूसरा शामिल नहीं है मैं बस सड़क पर चल रहा हूं मुझे लगता है मैं एक शांदार काम कर रहा हूँ मैं सबसे अच्छा काम नहीं कर रहा हूँ हिमाले की गुभाओं में रहने वाले योगी वो सबसे अच्छी चीज नहीं कर रही है वो खुद के लिए एक शांदार काम कर रही है कोई शादी शुदा है, खुशी से अपने परिवार के साथ रह रहा है, तो वो एक शांदार काम कर रहा है, वो सबसे अच्छा काम नहीं कर रहा है, तो सबसे अच्छा काम करने की कोशिश मत कीजिए, जीवन बरबाद हो जाएगा, क्यूंकि इसमें पूरी दुनिया शामिल ह इसका मतलब है कि आपको सबसे अच्छा काम करने के लिए सिकंदर महान होना होगा, और यकीनन उसने सबसे अच्छी चीज नहीं की और नहीं कोई महान चीज की, क्यूंकि वो कुछ और करने के नाकाबिल था, तो हमने कहा कि वो महान है और उसे खारिच कर दिया, क्यूंकि वो असल में मनुश्य केहलाने की किसी भी श्रिणी में नहीं आता। तो ये ऐसी चीज है जिसके लिए आप अपने अंदर स्पष्टता का एक स्थर लाइए और अपना निर्णे लीजिए। एक बार जब आप फैसला कर लें फिर कोई भटकाव नहीं होना चाहिए। क्योंकि निश्चल तत्वम जीवन मुक्ती। अगर आप उसे पूरी भागीदारी के साथ करते हैं, अगर आप में निश्चल तत्वम है, यानि आप जो कर रहे हैं, आप उसी में लगे रहते हैं, बस उसी में। हिमाले की सडकों पर गाड़ी चलाना आपके साथ यही करता है, ट्रेकिंग या परवतारोहन भी आपके साथ यही करता है, जब आप ये काम करते हैं तो आप कुछ भी और नहीं कर सकते, आप कुछ और करने की कोशिश करेंगे, तो वो आपका आखरी काम होगा। अगर आप इन सडकों पर अपनी गाड़ी वाकई तेज चलाते हैं, तो आप सिर्फ वही कर सकते हैं अगर आप कुछ और करने की कोशिश करते हैं, तो वो आप आखरी काम कर रहे होंगे तो आप अपना जीवन उस तरीके से जीएं, आप जो भी कर रहे हैं, आप बस पूरी तरह वही करें अगर आप में वो निश्चल तत्वम है, तो आप चाहिए जो करें, वो ठीक है पर हर दिन बदलना बदलना बदलते रहना, जो लोग 15 साल से शादी शुदा हैं, अब वो सोच रहे हैं, शायद मुझे ब्रहमचरे लेना चाहिए था जो लोग दस साल से ब्रमचारी हैं अब वो सोच रहे हैं शाद मुझे शादी कर लेनी चाहिए थी ये जीवन के अंतहीन बरबादी है